नमस्कार, जय हिंद। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर से मैं राधेश्याम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज दिनांक 21 अगस्त रविवार है और हम बात करेंगे राजस्थान में अगले तीन चार दिनों के दौरान एक भारी बारिश के सिस्टम की। सबसे पहले नज़र डालते हैं पिछले दो तीन दिनों से जो बंगाल की खाड़ी में बना हुआ एक low pressure system deep depression का रूप ले लिया था। यदि मैप के माध्यम से मैं बताऊँ तो 19 अगस्त को सुबह के समय आप देखेंगे कि उत्तरी बंगाल की खाड़ी में एक डिप्रेशन सिस्टम बना था और धीरे धीरे यह इंटेंसिफाई होते हुए north west even westward direction में आगे बढ़ा। और पिछले यदि 24 घंटों पहले यदि देखें तो यह सिस्टम झारखंड के वेस्टर्न पार्ट्स के ऊपर में डीप डिप्रेशन के रूप में था। फ़िलहाल यह सिस्टम लगातार वेस्ट नॉर्थ वेस्टवर्ड डायरेक्शन में आगे बढ़कर पूर्वी मध्य प्रदेश के ऊपर में बना हुआ है और आज सुबह साढ़े आठ बजे के हिसाब से देखें तो इस सिस्टम का जो कैटेगरी है वो डीप डिप्रेशन से एक स्टेप कमज़ोर होकर डिप्रेशन के रूप में बन गया है। इसके अलावा जो रेड कलर में आगे जो दिखाया गया है इस मैप में तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यह सिस्टम जो है वो अभी भी अगले 24 घंटों तक लगातार पूर्वी मध्य प्रदेश से धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए north west even western parts of Madhya Pradesh और आसपास के लगने वाले जो साउथ ईस्ट राजस्थान यानी कोटा संभाग का जो क्षेत्र है, इस संभाग की तरफ़ में इस सिस्टम का मूवमेंट है। अगले 24 घंटों में यह डिप्रेशन सिस्टम से और एक स्टेप कमज़ोर होकर ये well marked low pressure area के रूप में कमज़ोर होगा। इसके अलावा वर्तमान सैटेलाइट पिक्चर में भी यदि देखें तो जो ज़्यादा इंटेंस क्लाउड पैच दिखाया गया है या जो रेड सर्किल में यहाँ बताया गया है, यह फ़िलहाल डिप्रेशन की कैटेगरी में है और यह धीरे धीरे जो है वो क्यों कह सकते हैं कि अगले 24 घंटों में कोटा संभाग की तरफ़ आगे बढ़ेगा और साथ ही साथ एक स्टेप कमज़ोर भी होगा। इसके अलावा अगले तीन चार दिनों तक यदि date wise IMD GFS model forecast की यदि बात करें तो आप देखेंगे 21 अगस्त यानी अगले 24 घंटों के लिए इस सिस्टम के असर से सर्वाधिक जो बारिश है वो राजस्थान के पॉइंट ऑफ़ व्यू से देखें तो कोटा संभाग यानी साउथ ईस्ट राजस्थान और पूर्वी राजस्थान के कुछ जिलों में भारी से अति भारी बारिश यानी डेढ़ सौ, दो सौ एम एम के आसपास भी बारिश इस दौरान हो सकती है। जिलावार देखें तो झालावाड़, बूंदी, कोटा, बारां इन जिलों में सबसे ज़्यादा असर जो है वो अगले चौबीस घंटों के दौरान देखने को मिलेगा। इसके अलावा जयपुर, भरतपुर संभाग के जिलों में भी हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश का सिस्टम जो है वो सक्रिय होगा। अब बात करें यदि 22 अगस्त की तो 22 अगस्त को आप देखेंगे सिस्टम का असर जो है वो कोटा संभाग के साथ साथ जयपुर, अजमेर और उदयपुर संभाग के जिलों में भी भारी बारिश का सिस्टम जो है वो सक्रिय होगा और यहाँ पर भी कहीं कहीं भारी से अति भारी बारिश हो सकती है। तेईस अगस्त को देखिए ये सिस्टम जैसे जैसे आगे बढ़ेगा यानी साउथ वेस्ट राजस्थान की तरफ़ बढ़ेगा, हालाँकि धीरे धीरे एक स्टेप और कमज़ोर होने के चांसेज है, लेकिन फिर भी जो साउथ राजस्थान के ज़िले हैं यानी जो जोधपुर संभाग के जिले हैं, साथ ही साथ उदयपुर संभाग और अजमेर संभाग के जिलों में 23 अगस्त को भी कहीं कहीं भारी और एक दो स्थानों पर अति भारी बारिश होने की प्रबल संभावना है। इसके अलावा 24 अगस्त को देखेंगे तो पूर्वी राजस्थान के ज्यादातर भागों से बारिश की गतिविधियों में कमी होगी और साउथ वेस्ट राजस्थान यानी जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर का जो इलाका है वहां पर भी अभी भी हल्के से मध्यम बारिश और एक दो स्थानों पर हेवी रेन का सिस्टम जो है वो बना रहेगा। ओवरऑल यदि देखें तो इस सिस्टम का असर अगले 48 घंटों तक पूर्वी राजस्थान में सबसे ज्यादा रहेगा। इस दौरान कोटा संभाग के जिलों में यानी झालावाड़, इसके अलावा बारां और उदयपुर संभाग के प्रतापगढ़ जिले में एक दो स्थानों पर एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल भी रिपोर्ट होने की प्रबल संभावना है। देखिए मैप में यदि जिलावार देखें तो जो ऑरेंज कलर में अगले 48 घंटों के लिए दिया गया है ये कोटा संभाग के सभी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, बारां, कोटा, बूंदी, इसके अलावा झालावाड़ और साथ ही साथ सवाई माधोपुर में भी वेरी हेवी रेनफॉल होने के चांसेज है। इसके अलावा ये जो अजमेर, भीलवाड़ा और ये जिले हैं यहाँ पर भी कहीं कहीं आइसोलेटेड हेवी रेनफॉल होने के चांस है। 22 अगस्त को इसका सर्वाधिक असर रहेगा पूर्वी राजस्थान के साथ साथ पश्चिमी राजस्थान के भी जोधपुर, नागौर, पाली और वहीं उदयपुर संभाग के जिलों में भी कहीं कहीं हेवी टू वेरी हेवी। और ये जो तीन जिले जो बताए हैं, प्रतापगढ़ है, इसके अलावा एक झालावाड़ और 12 जिलों में कहीं कहीं एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल यानी 200 mm रेनफॉल भी क्रॉस कर सकता है। जी हाँ, सर्वाधिक असर 22 अगस्त को। 23 को देखेंगे तो साउथ वेस्ट राजस्थान यानी ऑरेंज जो अलर्ट दिया गया है वो जोधपुर संभाग के जिले हैं, साथ ही साथ उदयपुर संभाग के जिलों में भी कहीं कहीं heavy to very heavy rainfall continue रहेगा। हालांकि 24 अगस्त को इसका असर जो है वो धीरे धीरे कम होगा। केवल जो जोधपुर, जैसलमेर का जो इलाका है या साउथ वेस्ट राजस्थान के जो भाग है वहां पे भारी बारिश के रूप में देखने को मिलेगा। अब बात करें इस सिस्टम का असर की 25 अगस्त को, तो 25 अगस्त को इसका असर जो है वो काफी कम हो जाएगा, ज्यादातर इलाकों में बारिश में कमी होगी और इस सिस्टम का जो असर है वो धीरे धीरे खत्म होगा। अब यदि बात करें इस सिस्टम के मद्देनजर किसानों के लिए विशेष सलाह की, देखिए आगामी तीन चार दिन राजस्थान के ज्यादातर भागों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। इवन बीकानेर संभाग, जयपुर और भरतपुर संभाग के जिलों में भी ज्यादातर इलाकों में बारिश की गतिविधियां होंगी। इस सिस्टम का जो असर है वो सबसे, इस सिस्टम के असर से किसानों को यह सलाह दी जाती है कि आ, वर्तमान मौसम की कंडीशन को देखते हुए अगले तीन चार दिनों तक सिंचाई को रोक दें, यानी जो इरिगेशन है उसको थोड़े टाइम के लिए टाल दें। इसके अलावा किसी भी प्रकार के रसायन या कीटनाशक का जो छिड़काव करने का जो प्लान है उसको भी अगले तीन चार दिनों तक रोक दें, क्योंकि जब भी लो प्रेशर सिस्टम होगा तो आसमान जो है वो पूरी तरह से ओवरकास्ट होगा, यानी आसमान बादलों से ढका रहेगा। रुक रुक कर कहीं कहीं लाइट टू मॉडरेट इंटेंसिटी की रेन का एक्टिविटी, जो स्पेल्स ऑफ रेन है वो जारी रहेंगे। तो इस इस कंडीशन में अगले तीन चार दिनों तक किसी भी प्रकार के कीटनाशक या जो केमिकल्स का छिड़काव है उसको भी रोक दें, या यदि ये ये जो किसी प्रकार का जो छिड़काव है वो चौबीस अगस्त के बाद प्लान कर सकते हैं। धन्यवाद।